Welcome to all of you channel SHM PATHSHALA class ninth chapter two polynomial. Zeros of polynomial में हम लोग सीखेंगे जीरोज ऑफ polynomial निकालना और polynomial की वैल्यू निकालना। अब तक हम लोग polynomial क्या होता है, कोफिशिएंट कैसे फाइंड करते हैं, डिग्री फाइंड करना, क्यूबिक, लीनियर और क्वाड्रेटिक polynomial का क्लासिफिकेशन सीख लिया है।
मान लीजिए कोई polynomial है जिसको हमने पी एक्स से डिनोट किया है। पी एक्स से कोई polynomial है, polynomial हमने मान लिया five x cube minus two x square plus three x minus two, यह हमारा एक polynomial है। अगर इसमें डिग्री के बेस पे बात किया जाए तो ये क्यूबिक polynomial है, क्योंकि यहाँ पर हाईएस्ट जो पावर है वो थ्री है। ये जो x है इसको मैं रिप्लेस करना चाहूँ, इस x को मैं रिप्लेस कर दूं वन के द्वारा, तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ replace, replace x by one, इस x को वन के द्वारा रिप्लेस कर रहे हैं। तो जहां पर भी x है वहां पर हम क्या लिख दे रहे हैं, वन लिख दे रहे हैं। तो यहाँ सिंपली हमने लिखा p और वन, और इस तरीके से यहाँ पर लिखेंगे फाइव और वन का क्यूब, क्योंकि यहाँ पर x का क्यूब था इसलिए यहाँ पर वन का क्यूब कर दिया हमने। माइनस है तो माइनस लिख दिए, टू लिख दिए, और यहाँ पर x है तो फिर से वन और इसका square plus three into one और माइनस का यहाँ पर आ जाएगा टू। यहाँ से इसका वन का क्यूब करेंगे तो वन ही आ जाएगा, तो यह आ जाएगा फाइव वन जा फाइव माइनस टू, वन का स्क्वायर करेंगे तब भी वन आएगा, तो टू में मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा टू, थ्री वन जा थ्री आ जाएगा और माइनस का टू आ जाएगा। इन दोनों को ऐड कर लेंगे, ये भी प्लस है और ये भी प्लस है तो फाइव और थ्री एट हो जाएगा, और ये माइनस है और ये भी माइनस है तो माइनस का फोर हो जाएगा। आप इसको अपने तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। फोर एट में से फोर जाएगा तो यहाँ पर फोर आ जाएगा। तो इसकी जो वैल्यू फाइंड हुई है पी एक्स की जगह पर वन रखने के बाद ये आया है कितना, फोर। तो ये जो है वैल्यू फाइंड करने के लिए है, तो वैल्यू ऑफ यहाँ पर आंसर कैसे लिखना है इसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो हम लोग इसको कह सकते हैं the value of, the value of P x. P x क्यों कह रहे हैं, क्योंकि polynomial जो दिया गया है क्यूबिक polynomial उसका हम सोल्यूशन बता रहे हैं। P x at x equal to one is four. अब इसी तरीके से हम लोग और भी क्वेश्चंस इसमें देखते हैं, एक एग्जांपल और भी लेते हैं। बोला जा रहा है क्वेश्चन में कि कोई polynomial है, polynomial कैसे है, क्यू के रिप्रेजेंट किया गया है और वेरिएबल टर्म क्या है, वाई है।
Three y cube minus four y और प्लस रूट अंडर इलेवन है at y equal to two. Question में बोला जा रहा है कि ये जो polynomial है जिसको रिप्रेजेंट किया गया है क्यू आई से, इसकी वैल्यू चाहिए y equal to to पे। तो कैसे वैल्यू फाइंड करेंगे इस वेरिएबल का, सॉल्व करते हैं आगे हम लोग इसको। तो हमने बताया कि सबसे पहले उसको जैसे रिप्रेजेंट किया गया है उसी तरीके से लिख लेते हैं। अब यहाँ पर q है और यहाँ पर जो वैल्यू है इस वैल्यू को यहाँ से चेंज कर देते हैं। यहाँ पर y equal to two put करना है, तो यहाँ सबसे पहले q लिखते हैं और y की जगह पर कितना लिखना है, 2 लिखना है, तो यहाँ पर हमने 2 लिख दिया। अब यहाँ 3 है तो इस 3 को ऐसे ही उतार लेते हैं, इंटू y की जगह पर 2 लिखना है और इसका क्यूब किया गया तो इसका क्यूब कर देते हैं, माइनस फोर ऐसे ही उतार लेते हैं और y की जगह पर 2 है तो यहाँ पर 2 लिख देते हैं, प्लस रूट अंडर इलेवन ऐसे ही उतार लें। इसको और सिंप्लीफाई कर देंगे तो ये आ जाएगा थ्री इंटू टू का क्यूब करना है, तो क्यूब का मतलब होता है जितना उस पर पावर है उतनी बार उसको लिख लेते हैं, तो आ जाएगा two into two into two minus four और एट, फोर में मल्टीप्लाई टू का करेंगे तो फोर टू जा एट आ जाएगा और प्लस का रूट अंडर इलेवन। यहाँ से इसका मल्टीप्लाई कर लेंगे तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी एट, सॉरी थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा twenty four minus eight plus root under eleven. इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं, ट्वेंटी फोर से एट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा sixteen plus root under eleven. तो इसको हम लोग वैल्यू है यही, यानी जो polynomial दिया गया था q y three y cube minus four y plus root under eleven at x y equal to two पे जो वैल्यू है इसकी कितनी है, sixteen plus root under eleven इसकी वैल्यू है। चलिए ये तो बात हो गई उसके वैल्यूज कैसे आते हैं, वैल्यू आते हैं। अब मान लीजिए कि एक कोई जो है polynomial है, हम कंसीडर करते हैं, यहाँ पर दूसरा एजम्पशन हम मान रहे हैं, मान लिया हमने कोई एक polynomial पी एक्स है और ये polynomial एक्स माइनस वन है, बस एक एजम्पशन है, हमने कंसीडर किया, consider p x equal to x minus one is a polynomial. हमने क्या किया, इस एक्स को वन से रिप्लेस कर दिया, तो जब वन से रिप्लेस करेंगे तो इसकी जगह पर वन रख देंगे और जैसे ही इसकी जगह पर वन रखेंगे तो यहाँ x की वैल्यू भी वन हो जाएगी और ये माइनस वन उतार लेंगे और इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आ जाएगा जीरो।
तो जब पी वन की वैल्यू आ गई जीरो के बराबर, तो इसी को हम कह सकते हैं कि जो यहाँ पर वन हमने लिखा था यही जो है zero of the polynomial P x है। तो इसको सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं। अब यहाँ पर बोलेंगे one is a zero of the polynomial, polynomial P x. अच्छा, polynomial पी एक्स क्या है? polynomial पी एक्स का मतलब ये जो polynomial हमने अभी अभी कंसीडर किया है इसी के बारे में बात किया जा रहा है। यहाँ पर हम लिख देते हैं consider, consider P x minus one is polynomial. तो यही वन इसका क्या है, एक जीरो हो गया। तो हम लोगों को जो यहाँ से एक चीज और भी समझ में आनी चाहिए कि जो जीरो होता है और जो वैल्यू होती है उस दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। हमने बताया कि यहाँ हमने एक्स को रिप्लेस किया था वन के द्वारा, इसको सॉल्व किया तो माइनस फोर आया। यह जो polynomial ऊपर दिया गया है, यानी ये जो polynomial यहाँ पर है, इसकी एक वैल्यू है क्या, फोर, फोर उसकी एक वैल्यू है। लेकिन यहाँ पर भी हमने polynomial कंसीडर किया, यहाँ जो polynomial हमने कंसीडर किया इसमें जब हमने वन रखा तो ये जीरो आ गया, तो इसको हमने क्या बोल दिया, zero of the polynomial. तो मतलब ये हुआ कि जब x की वैल्यू रखने के बाद polynomial में जीरो आ जाए, यानी सॉल्व करने के बाद उसको जीरो आ जाए, तो वह कहलाता है zero of polynomial. जैसे मान लीजिए एक थोड़ा छोटा सा एग्जांपल और लेते हैं हम। हमने मान लिया कि पी एक्स कोई polynomial है एक्स माइनस टू, और हमने क्या बोला कि टू, हमने बोल दिया कि two is a zero of the polynomial, polynomial P x. इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही हमने ये स्टेटमेंट जारी किया कि two is the zero of the polynomial P x, ये जो ऊपर पी एक्स दिया गया है इसका जो टू है एक जीरो है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही यहाँ पर टू पुट करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आनी चाहिए पी एक्स की, जीरो आनी चाहिए। तो इसको हम लोग यहाँ से चेक भी कर सकते हैं, यहाँ टू रखेंगे तो टू से टू सब्ट्रैक्ट करने के बाद क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। इसका आगे हम लोग यूज करेंगे। अब बात करते हैं कि ये जीरोज हम डायरेक्टली कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो जीरोज ऑफ polynomial हम और भी तरीके से इक्वेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसी के हम जीरोज के बारे में बात करें कि वन कैसे हमको पता चलेगा कि वन ही रखने पर ये जीरो आएगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि x minus one जो हमने polynomial को कंसीडर किया था उसको कुछ इस तरीके से लिख लेते हैं, x minus one और इक्वल टू इसको कर देते हैं जीरो के बराबर।
क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो आनी चाहिए। तो हमने क्या किया कि जो polynomial हमने पी एक्स माना था उसको हमने क्या कर दिया, एक्स के बराबर कर दिया, यानी पी एक्स की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, जीरो। अब अगर हम लोग आगे इसी में बात करते हैं, इसको हम लोग अगले स्टेप में अगर बात करते हैं तो ये एक्स इधर ही रहेगा और ये वन उधर चला जाएगा तो इक्वल टू वन आ जाएगा, और यही वैल्यू है वन जो यहाँ पर रखने पर जीरो आ रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी भी polynomial, polynomial को उसके इक्वेशन टर्म में लिखते हैं और उसके बाद में उसको सिंपली सॉल्व करें तो वहां से जो फाइंड होगा वह zero of the polynomial होगा और उसी को हम लोग बोलेंगे root of the polynomial equation. अब जैसे मान लीजिए कि ये पहले क्या था, हमने यहाँ पर x minus one लिख दिया, तो यही p की वैल्यू यानी पी एक्स की वैल्यू यह कहलाएगा polynomial, यह कहलाएगा polynomial. लेकिन अगर इसी को इक्वल टू हम जीरो रख दें तो यह कहलाएगा polynomial इक्वेशन। तो polynomial और polynomial इक्वेशन में थोड़ा सा डिफरेंस है, यहाँ हमको समझना चाहिए कि जब इक्वल टू जीरो हो जाएगा तो वह polynomial इक्वेशन कहलाएगा। इसका मतलब हुआ कि जो ये लिखा गया है x minus one equal to zero is a polynomial, polynomial equation, is a polynomial equation, यह एक polynomial इक्वेशन है। जब polynomial इक्वेशन हो गया तो यहाँ पर रूट हम लोगों को फाइंड होता है, यानी वन। इसी तरीके से यहाँ से अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो यह आ जाएगा x इक्वल टू वन, और ये वन जो है इसी को हम लोग बोलेंगे आ, ऐसे लिखेंगे one is a root of the polynomial, polynomial equation x minus one equal to zero. तो ये वन जो आया हुआ यह एक रूट है of polynomial equation x minus one equal to zero का। तो दो चीजें हम लोगों ने यहाँ पर समझे, दो चीजों को हम लोगों ने समझा कि zero of polynomial क्या होता है और रूट ऑफ polynomial क्या होता है। रूट ऑफ polynomial जब उसको इक्वेशन फॉर्म में लिखने के बाद जो x की वैल्यू फाइंड होगी वही उसका रूट ऑफ polynomial कहलाएगा। और जीरो क्या होगा, X की ऐसी वैल्यू जिसको रखने के बाद जो polynomial एज्यूम किया गया है या polynomial जो दिया गया है उसकी वैल्यू जीरो आ जाए। जैसे यहाँ पर हमने एज्यूम किया x माइनस वन, तो यहाँ पर वन रखने के बाद ये वैल्यू जीरो आ गई और ये कहलाएगा zero of the polynomial. Simple सी बात है, जब वैल्यू रखने के बाद जीरो आ जाए तो zero ऑफ polynomial. अगर इक्वेशन फॉर्म में दिया जाए इस तरीके से इक्वल टू जीरो दिया गया तो उसको सॉल्व करने के बाद जब वैल्यू आती है तो उसको रूट ऑफ द polynomial कहते हैं। ये दो नए वर्ड हैं, value of zero of polynomial और रूट ऑफ polynomial इक्वेशन। अब मान लीजिए कि किसी ने बोला कि हम इस तरीके का polynomial नहीं कंसीडर करेंगे, हम एक कांस्टेंट polynomial कंसीडर करेंगे। जैसे हमने बताया था कि अगर हम यहाँ पर फाइव लिख दें या टू लिख दें या थ्री लिख दें तो ये सब भी तो polynomial हैं, तो इनके जीरोज क्या होंगे। अब अगर इसको हम रिप्लेस भी करना चाहें, अगर हम इसके फॉर्म को ओरिजिनल फॉर्म में लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं फाइव एक्स पे जीरो, इसी तरीके से इसको लिख सकते हैं टू एक्स पे जीरो, इसको लिख सकते हैं थ्री एक्स पे जीरो। हमने ये भी बताया था कि किसी भी नंबर पे अगर एक्स जो उसकी डिग्री है वो जीरो रहे तो उसकी वैल्यू हमेशा वन होती है, चाहे वह नंबर पॉजिटिव रहे निगेटिव रहे कुछ भी रहे उससे मतलब नहीं रहता है। अब अगर इसको हम किसी भी नंबर से रिप्लेस करना चाहें तो हमेशा वैल्यू क्या आएगी, जीरो फाइव ही आएगी। तो कभी भी इसकी वैल्यू क्या है, जीरो हो ही नहीं सकती। तो इसका मतलब हुआ कि अगर कोई अगर कोई कांस्टेंट polynomial है, इसको क्या कहते हैं, कांस्टेंट polynomial कहते हैं। अगर कोई भी डिजिट लिख दिया जाए, एक सिंगल डिजिट लिख दिया जाए तो उसको हम लोग कांस्टेंट, कांस्टेंट polynomial बोलते हैं। कांस्टेंट polynomial होता है। जब कांस्टेंट polynomial रहेगा तो ऐसे सिचुएशन में उसका कोई भी जीरो नहीं होता है। तो स्टेटमेंट क्या होगा, every real number is a zero of the zero polynomial. तो एनसीईआरटी एग्जांपल्स के बारे में बात करते हैं। बोला जा रहा है check whether two minus two and two are zeros are zeros of the polynomial x plus two. X plus two कोई polynomial दिया गया है और वो पूछ रहा है कि माइनस टू और टू उसके जीरोज हैं, ऐसा चेक करना है। तो कभी भी किसी polynomial में अगर चेक करने के लिए बोलेगा तो सबसे पहले हम लोग सोल्यूशन में लिखेंगे let p x equal to x plus two. हम उसको सबसे पहले मान लेंगे कि पी एक्स कोई polynomial है और उसकी वैल्यू एक्स प्लस टू के बराबर है। उसके बाद में लिखेंगे देन सेकेंड स्टेप, यहाँ पर रखना है एक बार माइनस टू और एक बार टू। तो सबसे पहले हम यहाँ पर माइनस टू लिख देते हैं और इसके बाद में माइनस टू यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ भी एक्स है, यहाँ माइनस टू लिखेंगे और यहाँ पर भी लिखेंगे तो ये आ जाएगा जीरो।
और इसी तरीके से हम लोग दूसरी वैल्यू भी चेक कर लेते हैं, तो p और यहाँ पर कितना लिखना है, टू लिखना है। एक बार हमने माइनस टू लिख दिया, अब यहाँ से हम लोग टू लिख लेते हैं। तो जब टू लिखेंगे तो यहाँ पर इक्वल टू करेंगे, यहाँ x है तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा और प्लस का टू आ जाएगा। दोनों को ऐड कर लेंगे तो आ जाएगा फोर। अब आंसर क्या होगा, एक जगह तो जीरो आ गया, दूसरी जगह कितना आ गया, फोर आ गया। तो क्या कह रहा है ये, जीरोज ऑफ the polynomial. हमने बताया था कि जीरोज तभी होगा जब यहाँ x की वैल्यू रखने के बाद क्या आ जाए, जीरो आ जाए। तो माइनस टू तो इसका जीरो है, लेकिन टू जो है प्लस का वह इसको जीरो नहीं है, क्योंकि वह वैल्यू दे रहा है, कितना दे रहा है, फोर दे रहा है। तो लिखेंगे therefore, therefore minus two is a zero of the polynomial, polynomial x plus two. जो polynomial x प्लस टू दिया गया है उसका माइनस टू एक जीरो है, बट टू इज नॉट, लेकिन टू उसका जीरो नहीं है। ठीक है, चलिए इसी में हम लोग एक और एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं। एक और एग्जाम्पल दिया गया है, बोला जा रहा है फाइंड द जीरोज। एक कोई polynomial पहले से ही दे रखा है x के टर्म में पी एक्स करके टू एक्स प्लस वन। बोला जा रहा है फाइंड द जीरोज, ये जो दिया गया polynomial इसके जीरोज फाइंड करना है, यानी इसके जीरो क्या होंगे उसको फाइंड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर वन डिग्री है तो ये लीनियर polynomial है। लीनियर polynomial में हम लोगों को कितनी वैल्यू फाइंड होती, केवल और केवल वन। हमने सभी बताया थोड़ी देर पहले कि अगर जीरोज फाइंड करना है तो पी एक्स की वैल्यू इक्वल टू जीरो कर दो, यही तो करेंगे। तो जीरो फाइंड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, P x equal to zero कर देंगे। तो जैसे ही पी एक्स की वैल्यू जीरो आएगी तो यानी पी एक्स पूरे की जगह पर क्या रखना चाहिए, जीरो रखना चाहिए, ये तो करेंगे। तो यहाँ पर जीरो रख दे रहे हैं और इसको सॉल्व कर लेते हैं, टू एक्स प्लस का वन, इस वन को इधर लेकर आएंगे तो इसको हम थोड़ा व्यवस्थित तरीके से लिख रहे हैं, two x plus one equal to zero, यानी इसी को बस रिप्लेस करके लिख दिया गया, इसको इधर लिख दिया और इसको इधर लिख दिया। ये वन इधर लेकर जाएंगे तो निगेटिव में आ जाएगा, तो two x equal to minus का वन आ जाएगा। इस टू से इधर डिवाइड कर देंगे तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा माइनस का वन बाई टू। तो ये एक्स इक्वल टू टू जो है, sorry x equal to minus one by two जो है, यही इसका जीरो है। तो यहां से लिखेंगे हम लोग, सो यहां लिख रहे हैं, so minus one by two is a zero of the polynomial, Two x plus one. तो minus one by two is a zero of polynomial two x plus one. तो हमने एक चीज देखा कि अगर कोई भी polynomial दिया गया है और उसके जीरो निकालने हैं तो उसको सिंपली जीरो के बराबर कर दिया जाता है और उसके बाद में सॉल्व करेंगे, x की वैल्यू आएगी, जो x की वैल्यू आएगी वही उस polynomial का जीरो कहलाएगा। चलिए अब और भी एक टाइप का क्वेश्चन होता है, वेरिफिकेशन के लिए होता है कि वेरीफाई कीजिए कि जो दो वैल्यू दी जाएंगी तो उसमें से कोई एक वैल्यू उसका जीरो होगा और एक वैल्यू उसकी जीरो नहीं होंगी, तो उसको हम लोग चेक करते हैं। जैसे कि यहाँ पर बताया गया था माइनस टू और टू करके, तो आगे इस तरीके से क्वेश्चन आएगा तो उसमें देखना कि जब जीरो आएगा तो बोलेंगे it is zero of the polynomial, अगर जीरो नहीं आएगा तो बोलेंगे it is not the zero of polynomial. इसमें कुछ टर्म्स हम लोगों को याद रखने हैं जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है। तो सबसे पहला पॉइंट जो हम लोगों को याद रखना है, सबसे पहला पॉइंट ये है, a zero of a polynomial, polynomial need not be zero. क्या मतलब हुआ इसका? A zero of a polynomial need not be zero. अगर हम लोग हिंदी में इसको एक्सप्लेन करते हैं इसको हम, तो इसको कहा जा रहा है कि किसी भी polynomial का, जैसे ये polynomial है, किसी भी polynomial का जो जीरो आए, zero ऑफ polynomial हो, वह जीरो ही हो, ऐसी, ऐसा कोई कंडीशन जरूरी नहीं है। ऐसा नहीं जरूरी है कि यहां पर x इक्वल टू जब जीरो आए तभी वह zero ऑफ polynomial होगा। जैसे यहां पर हम लोगों ने क्या लिखा, minus one is a zero of polynomial. Zero of polynomial का मतलब है कि जब माइनस टू उस polynomial में रखा जाएगा तो उसकी वैल्यू जीरो आएगी, उसको हम zero ऑफ polynomial बोलते हैं। उसी चीज को यहां पर लिखा जा रहा है। नंबर दूसरी कंडीशन, दूसरे कंडीशन में बोला जा रहा है zero may be a zero, zero may be a zero of a polynomial, of a polynomial. इसका मतलब क्या हुआ कि x इक्वल टू यहां जीरो आ गया होता, मान लीजिए इसको सॉल्व किया हमने और x इक्वल टू जीरो आ गया, तो वह जीरो ही उस polynomial का zero ऑफ polynomial हो जाता। चलिए तीसरी कंडीशन के बारे में बात करते हैं। तीसरी कंडीशन में बोला जा रहा है every linear, every linear polynomial Has one only one zero. मतलब क्या हुआ, अगर लीनियर polynomial है तो उसके पास only and only one zero होगा। मतलब अगर कोई लीनियर polynomial है तो उसकी केवल और केवल एक ही वैल्यू होगी जिसको रखने पर उस polynomial की जो वैल्यू है जीरो आएगी, एक से ज्यादा वैल्यू कभी भी नहीं हो सकती है। जैसे यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि लीनियर polynomial, क्योंकि इसकी हाईएस्ट डिग्री कितनी है, वन है, तो लीनियर polynomial जब कोई रहता है तो ऐसे सिचुएशन में उसके जो नंबर ऑफ जीरोज होते हैं, मतलब जो वैल्यू फाइंड होती है जिसको रखने के बाद वह जीरो हो जाएगा, वह केवल और केवल एक ही होता है, मतलब एक वैल्यू रहेगी। जैसे यहाँ पर भी एक ही वैल्यू आई है, यहाँ पर भी एक ही वैल्यू आएगी। Number fourth point, number fourth point में बोला जा रहा है a polynomial, a polynomial can have more than one zero. इसका मतलब क्या हुआ, a polynomial can have more than one zero. कोई polynomial है, अगर वह लीनियर polynomial नहीं है, क्वाड्रेटिक है या क्यूबिक है, तो उसके पास मोर देन वन जीरोज भी हो सकते हैं। मतलब एक से ज़्यादा वैल्यू भी ऐसी हो सकती है जिसको रखने के बाद उसमें जो यहाँ पर वैल्यू आए वह जीरो आ जाए। इतनी चीज़ें हम लोग समझे हैं। आगे हम लोग बात करेंगे एक्सरसाइज 2.2 की।
चलिए हम लोग एक्सरसाइज देखते हैं 2.2। फर्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है find the value of polynomial five x minus four x square plus three, a x पे स्क्वायर लिखा हुआ है, at x equal to zero, x equal to minus one, x equal to two. यहाँ जो polynomial दिया गया है इस polynomial में x equal to zero, one, minus one और टू पे वैल्यू फाइंड करनी है। वैल्यू निकालने के लिए हमने बताया था कि सबसे पहले इस polynomial को हम लोग जहाँ यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में देखते हैं सोल्यूशन में, इस polynomial को हमने लिख दिया सोल्यूशन में पी एक्स। तो polynomial कोई भी रहेगा उसको पी एक्स क्यू एक्स जिसमें भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकेंड स्टेप में बोला जा रहा है एक्स इक्वल टू जीरो पे जिस पे भी पॉइंट करना होगा उसको हम लोग जीरो की जगह पर पुट कर लेंगे। जहां पर एक्स है वहां वहां हमने क्या किया, जीरो पुट कर दिया। फाइव का मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो आएगा, जीरो का मल्टीप्लाई फोर में करेंगे तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा और ये प्लस का थ्री ऐसे ही उतार लिए। यहाँ से इन दोनों को ऐसे ही कट कर लिए और यहाँ से हम लोगों को थ्री फाइंड हो जाएगा।
Thus the value of polynomial five x minus four x square plus three at x equal to zero is three. चलिए सेकंड बात करते हैं। तो फिर से हमने polynomial को ऐसे ही उतार लिया, जहां पर वन है वहां पर माइनस, सॉरी जहां पर एक्स है वहां पर माइनस वन पुट करना था, पुट कर दिए। जहां पर एक्स है वहां पर माइनस वन, जहां पर एक्स है वहां माइनस वन और प्लस थ्री उतार लिए। ये स्क्वायर है, इस पे फाइव का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो फाइव वन या फाइव, माइनस में फाइव आ जाएगा। वन का स्क्वायर करेंगे तो ये पॉजिटिव में हो जाएगा और ये फोर आ जाएगा, प्लस का थ्री आ जाएगा। माइनस का फाइव और प्लस माइनस का फोर ऐड करेंगे तो माइनस का नाइन आ जाएगा और प्लस थ्री, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो माइनस का सिक्स आ जाएगा। Thus the value of polynomial at x equal to minus one is six. चलिए तीसरा पॉइंट, पी एक्स फिर से हमने polynomial को उतार लिया। यहाँ पर जो वैल्यू दी गई है यानी एक्स की जगह पर टू रखना था, टू रख दिए, यहाँ पर भी टू रख दिए, यहाँ पर भी टू रख दिया। फाइव टू जा टेन हो गया, फोर ऐसे उतार लिया, टू का स्क्वायर दिया गया है तो टू टू जा फोर हो गया, प्लस का थ्री उतार लिया, टेन उतार लिया, फोर फोर जा सिक्सटीन, प्लस का थ्री यहाँ पर उतार लिए। इन दोनों को सॉल्व करेंगे सिक्स आ जाएगा माइनस में और माइनस के सिक्स में प्लस थ्री जोड़ेंगे तो माइनस का थ्री आ जाएगा। Thus the value of polynomial at x equal to two is minus का थ्री, ये माइनस का थ्री आ गया। चलिए सेकंड क्वेश्चन पढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन में बोला जा रहा है find P zero, P one, P two for each of following polynomials. ये वहां पर एक polynomial दिया गया था, यहाँ पर पॉलिनॉमियल्स भी ढेर सारे दिए गए हैं और उसकी अलग अलग पॉइंट्स पे वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, फर्स्ट पॉइंट को देख रहे हैं। फर्स्ट polynomial को हमने यहाँ पर लिख लिया, y square minus y plus one, ये y पे स्क्वायर है, माइनस वाई प्लस का वन। पहले किस पॉइंट पे चाहिए, जीरो पे चाहिए, तो हमने y की जगह पर जीरो पुट कर दिया। जहां पर y था वहां जीरो पुट कर दिया, जहां y है जहां जीरो वहां वन पुट कर लिया। स्क्वायर करेंगे तो जीरो आएगा, जीरो है और ये वन है, सॉल्व करने के बाद ये वन आ जाता है। फर्स्ट पॉइंट पे चाहिए यानी वन पे चाहिए, तो यहाँ पर y था तो यहाँ पर वन पुट कर दिए, फिर यहाँ पर y यहाँ वन कर दिए, यहाँ y यहाँ वन कर दिए और इस वन को उतार लिए। वन का स्क्वायर वन ही होगा, माइनस का वन है और प्लस का वन है, वन से वन कैंसिल हो गया, वन आ गया। सेकंड पी टू पे चाहिए तो यहाँ पर टू पुट कर दिए, y का स्क्वायर है तो टू का स्क्वायर कर दिए, y की जगह माइनस टू रख दिए, प्लस का वन रख दिए, टू टू जब फोर आ जाएगा, टू ऐसे उतार लिया और ये वन आ गया। सॉल्व करने के बाद ये थ्री आ गया। तो पहला जो polynomial दिया गया था उस पर हमने तीनों पॉइंट रख के सोल्यूशन फाइंड कर लिया। आगे भी इसी तरीके से सेकंड polynomial जो है यहाँ पर लिखा गया है two plus t plus two t का स्क्वायर माइनस टी क्यूब, यहाँ पर क्यूब है ये इसका। चलिए नीचे देखते हैं उसी का। जीरो पे चाहिए तो जीरो रख दिया टी की जगह पर, टू रख दिया, टी की जगह जीरो रख दिया, टी की जगह जीरो रख दिया और टी की जगह जीरो रख दिया। यहाँ टू आ गया, जीरो आ गया, टू का स्क्वायर करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे जीरो हो जाएगा, टू जीरो का क्यूब करेंगे तो भी जीरो आ जाएगा। सॉल्व करने के बाद ये टू आ जाता है। पॉइंट वन पे चाहिए तो टी की जगह पर वन रख दिया, फिर टी की जगह वन रख दिए, फिर टी की जगह वन लिख दिए, यहाँ पर भी टी की जगह वन रख दिए। सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पर टू उतार लिए, वन और टू का स्क्वायर, सॉरी वन का स्क्वायर करने पर वन आएगा, टू में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये टू आ जाएगा और ये वन का क्यूब किए हैं तो यहाँ पर वन आ गया। इसको सॉल्व कर लेते हैं, two plus two four one five, five में से वन चला जाएगा तो ये फोर आ जाएगा। टू पे चाहिए वैल्यू तो टू यहाँ पर पुट कर देते हैं, टू पहले से ही है, यहाँ टी की जगह पर टू पुट किए, टू को उतार लिया, टी की जगह टू पुट कर लिए, स्क्वायर कर दिए, टी की जगह पर टू पुट करके क्यूब कर दिए, ऐसे उतार लिए। टू का स्क्वायर करेंगे, टू टू जब फोर, फोर का मल्टीप्लाई टू में करेंगे तो एट आ जाएगा, टू का क्यूब करेंगे तो ये एट आ जाएगा, एट से एट कैंसिल हो जाएगा, टू और प्लस टू फोर आ जाएगा। तो ये तीनों पे हम लोगों को पॉइंट फाइंड हो गया। इसी तरीके से नेक्स्ट में भी दिया गया है, यहाँ पर p की जगह x की जगह जीरो कर दिए तो जीरो का क्यूब जीरो हो जाएगा, x की जगह वन कर दिए तो वन का क्यूब वन हो जाएगा, x की जगह टू कर दिए तो टू का क्यूब एट हो जाएगा। फोर्थ में देखते हैं, x माइनस वन दिया गया और x प्लस वन दिया गया है, जीरो पुट कर देंगे तो ये जीरो और वन का मल्टीप्लाई यहाँ से कर देंगे तो माइनस का वन आ जाएगा, ये वन पुट कर देंगे तो ये पार्ट जीरो हो जाएगा तो ओवरऑल जीरो हो जाएगा, ये टू पुट कर देंगे और यहाँ पर भी पुट कर दिए तो इससे इसको घटा देंगे तो वन आ गया और इसको जोड़ देंगे तीन, तो थ्री वन मल्टीप्लाई करके थ्री आ गया। क्वेश्चन नंबर थ्री बोला जा रहा है verify whether the following are zeros of the polynomial indicated against them. मतलब ये हुआ कि जो यहाँ पर वैल्यू दी गई है एक्स की, ये वैल्यू इसमें रखने के बाद आंसर जीरो आना चाहिए, तभी यह इसका जीरो होगा। जो polynomial दिया गया है उसके सामने जो एक्स की वैल्यू दी गई है उसके लिए इसका जो सोल्यूशन है वो जीरो आना चाहिए, तभी वह उसका जीरो होगा। तो उसको वेरीफाई करना है, करते हैं। We have polynomial p x three x plus one, अब इसी में वैल्यू रखनी है तो यहाँ एक्स की जगह पर माइनस वन बाई थ्री रख दिए, यहाँ थ्री है थ्री को उतार लिए, एक्स की जगह पर माइनस वन बाई थ्री रख दिए, प्लस का वन उतार लिए। इस थ्री से इस थ्री को कट कर देंगे तो ये माइनस का वन आ जाएगा, इस वन को ऐसे उतार लिए, वन में वन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, ये जीरो आ गया। Since p Minus one by three equal to zero, यानी ये जो वैल्यू रखा हमने यहाँ पर जीरो आ गया इसका solution. So x equal to one by minus one by three is zero of that, यानी जो दिया गया polynomial था उसका। इसका सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। P x equal to five x minus pi, x equal to five by four. Five by four पे ये जीरो होगा कि नहीं, यानी इसका जीरो है x equal to four by five या नहीं, इसी को वेरीफाई करना है। वी है पी एक्स, यानी ये polynomial है, एक्स की जगह पर फोर बाई फाइव रखना था, फोर बाई फाइव रख दिए, five into four by five minus का पाई। इस फाइव से इस फाइव को कट कर देंगे तो आ जाएगा केवल फोर माइनस का पाई, तो ये वैल्यू जीरो के बराबर नहीं हुई। Since p four by five equal to not zero, यहाँ पर हम लोगों को लिखना है इक्वल टू जो है not zero, ये not zero, so x equal to four by five is not a zero of five x minus pi, यानी इसका ये जीरो नहीं है। थर्ड क्वेश्चन में देखते हैं हम लोग, polynomial दिया गया है x square minus one, value find करनी है एक्स इक्वल टू वन पे। We have ये polynomial हमने उतार लिया, एक्स की जगह पर वन पुट कर दिए तो यहाँ पर भी वन पुट कर देंगे और ये माइनस का वन ऐसे उतार लिए, वन का स्क्वायर कर दिए वन आ गया, माइनस वन सब्ट्रैक्ट कर देंगे जीरो आ गया, तो ये वैल्यू जीरो फाइंड हो गई। सो या since x sorry p one equal to zero, so x equal to one is zero of x square minus one, ये इसका जीरो है। आल्सो इसमें जो है दो वैल्यू दी गई हैं, माइनस वन पुट करने पर भी ये वैल्यू जीरो आ रही है, यहाँ पर, यहाँ पर भी वैल्यू माइनस वन पुट कर लेंगे तो ये आ जाएगा वन का स्क्वायर, माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तब भी वन आएगा, माइनस वन सब्ट्रैक्ट करने के बाद जीरो आ जाएगा। Since minus one equal to zero, so x equal to minus one is also a zero of x square minus one, यानी यहाँ पर ये वैल्यू जो है एरर हो गया टाइपिंग में, यहाँ कामा करके माइनस वन भी है, एक्स की दो वैल्यू के लिए ये जीरो फाइंड होगा यहाँ पर। चलिए फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें फोर्थ में बोला जा रहा है p x equal to x plus one, दूसरे ब्रैकेट में x minus two, value find करनी है x equal to minus one comma two पे, यानी माइनस वन पे भी फाइंड करना और टू पे भी फाइंड करना कि ये इसके जीरोज हैं या नहीं है। तो वी है polynomial उतार लिए, माइनस वन पहले रख देते हैं, तो माइनस वन रख के सॉल्व किए तो ये पार्ट जीरो हो जाएगा। तो जैसे ये पार्ट जीरो हुआ तो इसमें मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ इसको सॉल्व कर लिए, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये यहाँ से जीरो आ गया।
इसी तरीके से यहाँ पर वैल्यू वन रखने पर इसको स्टेटमेंट लिख दिए कि p minus one equal to zero, so x equal to minus one is zero of x plus one x minus two. Also second मतलब x equal to to पे भी फाइंड करना, इसलिए यहाँ पर टू भी पुट किया जा रहा है, तो टू लिख देंगे। यहाँ पर x की जगह पर टू रख दिए, वन उतार लिए, x की जगह पर टू रख दिए और टू उतार लिए। टू से टू सब्ट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर जीरो आ गया, ऐड कर लिए इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जीरो आ जाएगा। P equal to two equal to zero, so x equal to two is also a zero of x plus one x minus two, इस पे भी जीरो आ गया। फिफ्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, p x equal to x square x equal to zero, यानी polynomial जो दिया गया है एक्स स्क्वायर दिया गया है और वैल्यू फाइंड करनी है एक्स इक्वल टू जीरो पे, तो एक्स इक्वल टू जीरो रखने पर यहाँ पर जीरो आ जाएगा, जीरो का स्क्वायर जीरो होता है, तो इसलिए x equal to zero is zero of x square. इस polynomial का x equal to zero पे वैल्यू जीरो आती है। चलिए सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स क्वेश्चन में बोला जा रहा है p x equal to L x plus m, और वैल्यू फाइंड करनी है x equal to minus m upon L पे। तो we have polynomial को उतार लिए, यहाँ पर इसमें वैल्यू पुट कर देंगे x की जगह पर, तो x की जगह पर रखेंगे minus L minus m upon L, तो L से L cancel हो जाएगा, तो बचेगा माइनस का m और प्लस का m, तो दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो यह भी उसका सोल्यूशन होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवंथ की, इस वाले क्वेश्चन को नहीं समझ में आता तो वैल्यू रख के आप सॉल्व करके खुद से देखिए क्या जीरो आता है इसको रखने के बाद या नहीं। जीरो आ जाएगा तो वह जीरो उसका होगा, अगर नहीं आएगा तो not is zero of P x. Seventh में बात करते हैं। सेवंथ में बोला जा रहा है three x square minus one x equal to minus one upon three और कॉमा करके लिखा है टू अपॉन थ्री, यानी दो अलग अलग वैल्यू हैं एक्स की, जिस पे रखने के बाद इस polynomial का जो आंसर आना चाहिए वो जीरो आना चाहिए। अगर जीरो आएगा तभी वह जीरो कहलाएगा उसका। पी एक्स polynomial को उतार लिया, पहले चेक करते हैं one upon root under three, sorry यहाँ पर रूट अंडर थ्री है, टाइपिंग एरर है, यहाँ पर भी रूट अंडर थ्री होगा। तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं इस polynomial में, इसका स्क्वायर लिखा गया तो स्क्वायर लिख दिया, माइनस का वन है, वन अपान थ्री का स्क्वायर कर, वन अपान रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो वन अपान थ्री आएगा। हमने बताया था कभी भी दो रूट एक साथ दिखेंगे तो उसका स्क्वायर करने के बाद रूट हट जाता है। ये तीन पहले से तीन लिख दिए, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा तो माइनस वन और वन से वन घटा देंगे तो ये जीरो आ जाएगा। Since p minus one upon root under three equal to zero, so x equal to minus one upon root under three is zero of three x square minus one, ये इसका जीरो है।
सेकंड पॉइंट पे चेक करते हैं, two upon root under three पे, ये रूट अंडर थ्री यहाँ रहेगा, एरर है। Two upon root under three put कर लेते हैं इसी polynomial में एक्स की जगह पर, तो थ्री पहले से है तो उतार लिए, एक्स की जगह पर two upon root under three put कर दिए, स्क्वायर है तो स्क्वायर लिख दिया, माइनस का वन, टू का स्क्वायर फोर हो गया, रूट का स्क्वायर करने पर रूट खत्म हो गया, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर फोर बचेगा और ये माइनस का वन उतार लिए, फोर से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री आ जाएगा। क्या वैल्यू जीरो के बराबर हुई? तो वैल्यू जीरो के बराबर नहीं हुई, इसलिए since two upon root under three not equal to zero, यह जीरो के बराबर नहीं है, so two upon root under three is not a zero of three x square minus one. हमने बताया था जीरो वही होगा जिसमें एक्स की वैल्यू रखने के बाद जो सोल्यूशन आए वह जीरो आना चाहिए, लेकिन जीरो यहाँ नहीं आया है। चलिए एट्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। polynomial है two x plus one, value find करनी है x equal to one by two पे। वी है polynomial उतार लिया, एक्स इक्वल टू वन पे वैल्यू चाहिए तो एक्स की जगह पर वन बाई टू पुट कर लिए, यहाँ पर टू है तो टू उतार लिया, एक्स की जगह पर वन बाई टू रख दिए, वन है तो वन को उतार लिया, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, केवल वन बचेगा, यहाँ पर भी वन है, यहाँ पे उतार लिए, टू और टू, वन और वन मिलके टू आ जाएगा। वैल्यू फिर जीरो नहीं हुई, फिर लिखेंगे पी ब्रैकेट में one by two not equal to zero, ये वैल्यू जीरो के बराबर नहीं हुई, so x equal to one by two is not a zero of two x plus one, यानी जो polynomial दिया गया उसका जीरो वन बाई टू पे नहीं होगा, किसी और वैल्यू पे होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, फोर में बोला जा रहा है find the zero of polynomial in each of the following case. इसकी जीरो फाइंड करने हैं। हमने बताया था जो पी एक्स की वैल्यू होती है उसको जीरो के बराबर कर देते हैं जीरो फाइंड करने के लिए। तो सबसे पहले हम लोग इसके पहले क्वेश्चन को उतारते हैं अलग अलग। यहाँ पर देखते हैं कि हमने क्या किया, पी एक्स को उतार लिया, जो polynomial दिया गया उसको उतार लिया। जीरो फाइंड करने के लिए जो पी एक्स होता है उसको जीरो के बराबर लिख देते हैं। तो जीरो के बराबर हो गया, यानी पी एक्स की जगह पर जीरो रखना है, तो यहाँ पर जीरो रख दिया, इस वाली वैल्यू को उतार लिया। ये फाइव इधर जाएगा तो निगेटिव में आ जाएगा, तो ये एक्स की वैल्यू हो गई। दस zero of x plus five is minus का फाइव। polynomial में माइनस एक्स की जगह माइनस फाइव रखने पर आंसर जीरो आएगा, इसलिए इसका ये जीरो है। सेकंड देखते हैं, we have polynomial दिया गया है सेकंड में एक्स माइनस फाइव, इसको जीरो के बराबर कर देते हैं पी एक्स को, तो यहाँ पर जीरो हो गया पी एक्स, इसकी जगह पर जीरो रखेंगे तो x minus five equal to zero हो जाएगा। ये फाइव इधर जाएगा तो निगेटिव में है तो यहाँ पर आके पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ ये एरर है, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये यहाँ से जो है पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ से पॉजिटिव कर लीजिएगा, इसको पॉजिटिव में आएगा। दस zero of x minus five is five. चलिए थर्ड देखते हैं, इसमें पी एक्स की वैल्यू दी गई, यानी polynomial जो है टू एक्स प्लस फाइव है। जीरो फाइंड करने के लिए इस पी एक्स की वैल्यू जीरो के बराबर रख देंगे। तो जैसे ही ये पार्ट जीरो हुआ तो इस पार्ट को हमने यहाँ उतार लिया, उसकी जगह पर जीरो रख दिया। ये फाइव इधर आएगा तो निगेटिव में आ जाएगा, इधर टू मल्टीप्लाई में है तो नीचे आके फिर ये डिवाइड में हो जाएगा। तो x equal to minus five by two आ गया। दस zero of two x plus five is minus five by two हो जाएगा। इसमें जो एक फोर्थ भी है, polynomial दिया है three x minus two, P x की वैल्यू जीरो कर दिए और इसको टू को इधर लेकर आए, पॉजिटिव हो गया, थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू बाई थ्री हो गया, zero of two by three. Fifth देखते हैं, बोला जा रहा है पी एक्स यानी polynomial है थ्री एक्स, जीरो के बराबर कर देंगे, यहाँ जीरो रख देंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे तो जीरो अपॉन थ्री की वैल्यू हमेशा जीरो आएगी। किसी भी जीरो नंबर से, किसी भी नंबर से जीरो में डिवाइड करते हैं तो हमेशा आंसर क्या आता है, जीरो आता है। तो दस zero of three x is zero. चलिए सिक्स देखते हैं, इसमें बोला जा रहा polynomial है a x, a not equal to zero. Question में बाउंडेशन क्या दे रखा हमको कि ए की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए, एक्स की कोई भी वैल्यू रखनी है हमको। तो हमने बताया जीरो निकालने के लिए पी एक्स की वैल्यू जीरो रख दो, तो यहाँ पर हमने जीरो रख दिया तो a x equal to zero हो गया। एक्स इक्वल टू यानी ए से डिवाइड कर देंगे, ए भी तो एक कांस्टेंट टर्म है, जीरो डिवाइड कर देंगे तो आंसर जीरो आ गया। दस zero of a x is zero, यानी एक्स की वैल्यू यहाँ जीरो रख दिया जाए तो इस पूरे की वैल्यू जीरो आ जाएगी, तो वही उसका जीरो कहलाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इसका सेवन, बोला जा रहा c x plus d polynomial है, इसका जीरो फाइंड करना है कि कहां पर इसका जीरो कितना है। तो इसके जीरो के लिए हमने क्या किया, पी एक्स को जीरो रख दिया, डी इधर की तरफ जाएगा तो निगेटिव आ गया, इस सी से इसमें डिवाइड कर देंगे तो यह आ जाएगा x equal to minus d upon c. दस zero of c x plus d is minus d by x. तो डी बाई एक्स इस polynomial में रखा जाए एक्स की जगह पर तो सी से सी कैंसिल हो जाएगा, माइनस का डी बचेगा, डी से डी कैंसिल होकर जीरो आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पर एक कंफ्यूजन हो सकता है, या अब आगे हम लोग टू पॉइंट थ्री पढ़ेंगे, यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है कि बार बार जीरो की बात की जा रही है, तो वो एक तो ये जीरो है और दूसरा एक्स की ऐसी वैल्यू जिसको रखने के बाद पी एक्स की वैल्यू जीरो आ जाती है, उसको बोला जाता है zero of polynomial, यानी polynomial का जीरो क्या है, माइनस डी बाई सी है, और ये तो जीरो है ही, गिनती का जीरो है। तो आगे हम लोग बात करेंगे बेसिक कंसेप्ट जो कि यूज होगा टू पॉइंट थ्री में।